Himachal Congress के नेता Vikramaditya Singh हमारे साथ मौजूद हैं। सर, वोटिंग हो चुकी है, निर्णय आना बाकी है, किस तरीके से देखते हैं सर रुझानों में आ, कि हिमाचल में किस तरीके के रुझान आपको न, नजर आ रहे हैं?
देखिए, रुझान तो आएंगे जिस दिन वोटिंग शुरू होगी। अभी तो स्पेकुलेशंस है, मगर जिस तरीके का फीडबैक हमें पूरे प्रदेश से मिल रहा है, पूरे कार्यकर्ताओं से मिल रहा है, बहुत से हमारे जर्नलिस्ट साथी हैं उनसे मिल रहा है, कई सिविल सोसाइटी के लोग हैं उनसे मिल रहा है, अधिकारियों से मिल रहा है, इंटेलिजेंस के ऑफिसर्स हैं उनसे मिल रहा है, उससे बिल्कुल साफ संकेत आ रहे हैं कि प्रदेश में पूर्ण बहुमत की Congress पार्टी की सरकार नौ आठ दिसंबर को बनने जा रही है।
और सर, लगातार जो सीनियर नेता हैं वो दिल्ली में डेरा डाले हुए हैं, फीडबैक देने आप लोग लगातार हाईकमान को पहुंचते हुए नजर आ रहे हैं, किस तरीके का फीडबैक आप लोग देने, देते हुए नजर आएंगे सर?
नहीं, डेरा डालने की कोई बात नहीं है। अब निश्चित तौर से हमारी पार्टी के हाईकमान दिल्ली में है, तो यहाँ पे आके जितने भी हमारे वरिष्ठ अधिकारी हैं, वरिष्ठ पार्टी के जो है पदाधिकारी हैं, उनसे आके मिलना, उनको पार्टी के बारे में क्या किस तरीके की रिपोर्ट्स है उससे अवगत करवाना हमारा दायित्व है। और जो हमारी अध्यक्ष है प्रतिभा सिंह जी, वो सभी वरिष्ठ नेताओं से मिल रही हैं। आज शाम को जो है हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी से भी मिल रही हैं और सोनिया गांधी जी से भी एक आधे दिन के अंदर मिलेंगी। उनको भी पार्टी की जो वास्तविक परिस्थिति है हिमाचल की उससे अवगत करवाएंगी। बाकी तो जैसा मैंने कहा कि चुनावों के परिणाम पे डिपेंड करता है, मगर जो भी हमको हम पूरे तरीके से कॉन्फिडेंट है कि Congress पार्टी की सरकार बनेगी और जो भी हमने वादे चुनावों के अंतर्गत किए हैं लोगों से, चाहे महिलाओं से, बुजुर्गों से, कर्मचारियों से, युवा साथियों से, उनको हम चरणबद्ध तरीके से पूरा करने के लिए प्रतिबद्ध है। और ये कोई जुमला नहीं होगा। जैसे भाजपा पंद्रह लाख का जुमला उन्होंने दिया था, बाद में मुकर गए कि ये तो जुमला था, हर खाते में पंद्रह लाख नहीं आएगा। हमने जो वादे किए हैं उनको हम चरणबद्ध तरीके से पूरा करेंगे। ये Congress पार्टी का वादा है जिसको हम आने वाले समय में पूरा करेंगे।
और सर, इस बार का चुनाव बेहद खास था क्योंकि वीरभद्र जी के मॉडल पे आप लोगों ने चुनाव लड़ा और जिस तरीके से आप लोग अलग अलग विधानसभा में गए, जनता का प्यार भी देखने को मिला और जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि पूर्ण बहुमत से आप लोगों की सरकार ही बन रही है, किस तरीके से देखते हैं सर?
नहीं, बड़ा सकारात्मक चुनाव लड़ा गया। हालांकि भाजपा ने इसमें पूरी कोशिश करी कि इसमें जो है इस चुनाव को हिमाचल के मुद्दों से हटाकर राष्ट्रवाद के नाम पे, हिंदुत्व के नाम पे, कारगिल के नाम पे, पुलवामा के नाम पे लोगों को लोगों का ध्यान भटकाकर वोट पाने की जैसी वो कोशिश हर जगह करते हैं, वैसा उन्होंने हिमाचल में भी प्रयास किया। मगर हिमाचल के लोग बहुत पढ़े लिखे हैं, हिमाचल के लोग वास्तविक परिस्थितियों से अवगत हैं और वो जानते हैं कि प्रदेश के चुनावों में और केंद्र के चुनावों में बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ये जो चुनाव था ये मोदी जी के नाम पे नहीं लड़ा गया। मोदी जी बेशक वहाँ पर आए, मगर जो प्रदेश सरकार की कार्यप्रणाली थी, जो उनके फेलियर्स थे, जो पाँच साल उन्होंने वादे किए वो पूरे नहीं हुए। एयरपोर्ट की बात करते थे लगातार मुख्यमंत्री की मैं मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट है, मैं एयरपोर्ट बनाऊंगा। पाँच साल में उनसे उस एयरपोर्ट का एक ईंट का पत्थर नहीं लगा। तो उन चीज़ों के ऊपर ये चुनाव लड़ा गया। जो आज 15 लाख बेरोजगार युवा हिमाचल प्रदेश के अंदर थे, उनके ऊपर चुनाव लड़ा गया, महंगाई के ऊपर चुनाव लड़ा गया। तो लोगों ने मुद्दा आधारित राजनीति को पसंद किया है। हमने हमेशा मुद्दे पे ही बात करने में विश्वास रखा है और लोगों, लोगों ने इस चीज़ को स्वीकारा है और मुझे पूरा विश्वास है कि हमारी सरकार प्रदेश में बनेगी। और जैसा मैंने कहा कि जो चीज़ें हमने कही है उसके लिए प्रॉपर एक कमेटी सरकार द्वारा गठित की जाएगी, कैबिनेट द्वारा उसको इम्प्लीमेंट करना चरणबद्ध तरीके से शुरू कर दिया जाएगा।
एक आखिरी सवाल सर कि आप अपनी सरकार का दावा जरूर कर रहे हैं, पर मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होगा सर? आप भी यंग हैं, युवा हैं, काफ़ी आप मेहनत करते हैं हिमाचल में, तो कई और कई लोग कहीं ना कहीं कार्यकर्ता कहते हुए नहीं कि नजर आ रहे हैं कि आप भी CM फेस का चेहरा हो सकते हैं, मैडम भी हो सकती हैं, प्रदेश अध्यक्ष हैं, काफ़ी चेहरे हैं, पर आ, क्या लगता है सर आपको मुख्यमंत्री फेस का चेहरा कौन होगा?
देखिए, ये बात तो विधायक दल जो होगा, क्योंकि हमारी पार्टी एक लोकतांत्रिक उसमें विश्वास रखती है, तो जो जब जीत कर आएंगे उसके बाद विधायक दल की बैठक होगी, जो नया विधायक दल होगा, और वो आपस में चर्चा करेंगे, बात करेंगे कि किसको वो अपना नेता चाहते हैं, और फिर हाईकमांड के ऑब्जर्वर वहाँ आएंगे, हाईकमांड उस पर निर्णय लेगा कि किसको वो चाहते हैं, और ड्यू कंसल्टेशन मैकेनिज्म के साथ इस चीज़ को देखा जाएगा। पर मुझे विश्वास है, क्योंकि अभी हमको केवल 22 के चुनावों के तक ही अपने को सीमित नहीं रखना है, आगे 2024 भी आ रहा है और उसमें भी लोगों का समर्थन हमारे साथ बना रहे, विश्वास बना रहे। इसलिए इन सब चीज़ों को देखते हुए मुझे विश्वास है कि पार्टी हाईकमान और विधायक दल एक आ, सही निर्णय पार्टी को आगे ले जाने का लेगा, और जिसके लिए भी निर्णय लेंगे उनको हम समर्थन करेंगे। और मिलकर हमारे पास नेताओं की, वरिष्ठ नेताओं की कोई कमी नहीं है। ठाकुर कौल सिंह जी हमारे सबसे वरिष्ठ नेता है आज पार्टी में, ठाकुर रामलाल जी है, मुकेश अग्निहोत्री जी है, आशा कुमारी जी है, प्रतिभा सिंह जी है। तो जो भी जिसका भी नाम उभर कर आता है उनको उसके साथ पूरा पूरा प्रदेश चलेगा, पूरी पार्टी की कार्य पार्टी के कार्यकर्ता चलेंगे और हम मिलकर Congress पार्टी की सरकार हिमाचल के अंदर बनाएंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद सर Khabrain Abhi Tak से बातचीत करने के लिए। तो ये थे Congress हिमाचल के के युवा नेता Vikramaditya Singh, जिन्होंने Khabrain Abhi Tak से एक्सक्लूसिव बात की। वहीं उन्होंने कहा कि हिमाचल में पूर्ण बहुमत से Congress की सरकार बन रही है। कैमरामैन जस्सी के साथ राजा पटेल, दिल्ली, Khabrain Abhi Tak.